नमस्कार, मैं Alok Tiwari आपका अपने इस चैनल पर स्वागत करता हूं और आज के वीडियो में चर्चा का विषय है कि राहु एवं केतु का रत्न गोमेद और लहसुनिया क्यों धारण नहीं करना चाहिए। तो सबसे पहले तो मैं आपको यह बता दूं कि राहु एवं केतु दोनों ही राक्षस स्वर भानु के अंश हैं। लेकिन अब आप यह सोच रहे होंगे कि जब वे राक्षस स्वर भानु के अंश हैं तो वे राहु केतु के रूप में कैसे परिवर्तित हुए, इन्हें ग्रहों में कैसे शामिल किया गया। तो इसकी जानकारी वीडियो के माध्यम से मेरे चैनल पर उपलब्ध है। उस वीडियो को देख करके आप यह जान सकते हैं कि राहु एवं केतु की उत्पत्ति कैसे हुई और ग्रहों में कैसे शामिल हुए। उस वीडियो का लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको उपलब्ध करा दिया जाएगा। अब बात हो रही है कि राहु एवं केतु का रत्न धारण नहीं करना चाहिए। तो सबसे पहले तो आपको यह जानना होगा कि रत्न धारण क्यों किया जाता है। रत्न धारण इसलिए किया जाता है कि जिस भी रत्न को आप धारण कर रहे हैं उससे संबंधित ग्रह की शक्ति बढ़ाना चाह रहे हैं, अर्थात किसी भी ग्रह की शक्ति बढ़ाने के लिए ही रत्न धारण किया जाता है। यदि आप किसी ग्रह की शक्ति बढ़ाना चाहते हैं तो उसका रत्न धारण कर लीजिए, और जब उस ग्रह का रत्न धारण कर लेंगे तो कुंडली में अपनी उपस्थिति के अनुरूप, अपनी गुणवत्ता के अनुरूप वह अपने गुणों में, अवगुणों में भी वृद्धि करने लगेगा। यदि आप किसी शुभ ग्रह का रत्न धारण कर लेते हैं तो उस ग्रह से मिलने वाले शुभ परिणाम की अधिकता होने लगेगी, उसमें वृद्धि होने लगेगी। लेकिन यदि आप किसी अशुभ ग्रह, खराब परिणाम देने वाले ग्रह का रत्न धारण कर लेते हैं तो उस ग्रह से मिलने वाले खराब परिणाम में वृद्धि होने लगेगा और आपके लिए हानिकारक हो सकता है। इसलिए आप जब भी रत्न धारण करें तो किसी योग्य आचार्य से, किसी योग्य ज्योतिषी से संपर्क करने के बाद ही रत्न धारण करें, अन्यथा आपके लिए हानिकारक हो सकता है। अब आते हैं आज के चर्चा के ऊपर कि राहु एवं केतु का रत्न क्यों धारण नहीं करना चाहिए। तो सबसे पहले हम बात कर लेते हैं राहु के बारे में। राहु ग्रह ऐसे ग्रह हैं जो प्रसन्न होने पर अपार धन संपत्ति, भौतिक सुख सुविधाओं की आकस्मिक प्राप्ति करा देते हैं। लेकिन यह सब कैसे प्राप्त होगा, सही दिशा से प्राप्त होगा या गलत दिशा से प्राप्त होगा, यह कह पाना संभव नहीं है। लेकिन यदि राहु आपके ऊपर प्रसन्न हो जाएं तो आपको मालामाल करने की क्षमता रखते हैं। राहु में कुछ गुण भी हैं, जैसे ऊर्जा, अचानक धन प्राप्ति, तेज बुद्धि, कोई बड़ा काम करने की लालसा, विज्ञान, खोज, फोटोग्राफी, चित्रकारी, इस तरह के गुण भी हैं। इन सब का प्रतिनिधित्व राहु के अंतर्गत आता है। लेकिन यदि दूसरी तरफ देखें तो राहु के अंदर गलत विभागों की भी अधिकता है, जैसे छल, कपट, शराब, जासूसी, चोरी, डकैती, अधार्मिक प्रवृत्ति, झूठ, कुकर्म, पापकर्म, धोखाधड़ी, दुष्ट स्त्रीगमन, दुष्ट जनों की संगति, इस तरह की प्रवृत्ति राहु के अंदर है।
यदि आप राहु का रत्न धारण कर लेते हैं तो आकस्मिक धन लाभ तो हो सकता है, लेकिन जिन विभागों के वे स्वामी हैं, जिन अवगुणों के वे स्वामी हैं, उनमें भी वृद्धि होने लगेगी। आपके जीवन पर उन सबका प्रभाव हावी होने लगेगा, क्योंकि रत्न धारण से राहु की प्रबलता बढ़ जाएगी और अपने गुणों में, अवगुणों में वे वृद्धि करने लगेंगे और गोमेद धारक के ऊपर अपना समस्त गुण अवगुण लागू करने लगेंगे। इसलिए राहु रत्न गोमेद कभी भी किसी भी इंसान को, किसी भी जातक को किसी भी स्थिति में धारण नहीं करना चाहिए, क्योंकि राहु के पास गुणों से अधिक अवगुणों की अधिकता है। और यदि आप गोमेद धारण कर लेते हैं तो राहु के अवगुणों को अपने ऊपर समाहित कर लेते हैं, राहु के अवगुण आपके ऊपर हावी होने लगेंगे। अब हम बात करते हैं केतु के। केतु में एक विशेष गुण होता है, यह जातक को मोक्ष की दिशा में ले जाने का कार्य करता है। आम जीवन में यदि देखें तो इंसान, कोई भी इंसान जब सांसारिक जिम्मेदारियों से मुक्त हो जाता है तब मोक्ष के बारे में सोचता है, लेकिन केतु समय से पहले ही किसी भी इंसान को सांसारिक मोह माया से दूर ले जाने का कार्य करता है, घर परिवार से मोह भंग कराने लगता है। केतु मोक्ष, गुप्त विद्या, कठिन विद्या, मंत्र शक्ति, संसार से विरक्ति एवं तंत्र मंत्र के कारक ग्रह हैं। यदि आप केतु का रत्न लहसुनिया धारण कर लेते हैं तो केतु की प्रबलता बढ़ जाएगी और पारिवारिक एवं सांसारिक विरक्तता आपके मन में जागृत होने लगेगा, क्योंकि रत्न धारण कर लेने से राहु की प्रबलता बढ़ जाएगी और वे गुण अवगुण जो भी उनके अंदर समाहित है सब में वृद्धि करने लगेंगे। आपको सांसारिक मोहमाया से दूर ले जाने का प्रयास करेंगे, आपको परिवार से दूर ले जाने का प्रयास करेंगे, आपके मन में विरक्तता जागृत होने लगेगी। व्यक्ति के मन में अपना घर परिवार छोड़ने का विचार उत्पन्न होने लगेगा। इसलिए केतु रत्न लहसुनिया कभी भी किसी भी इंसान को धारण नहीं करना चाहिए, क्योंकि केतु आपको संसार से, परिवार से दूर ले जाने का प्रयास करता है। अब आपके मन में यह विचार उत्पन्न हो रहा होगा कि जब गोमेद और लहसुनिया धारण ही नहीं करना है तो राहु एवं केतु के लिए गोमेद और लहसुनिया क्यों निर्धारित किया गया है। इसके लिए मैं आपको एक छोटा सा उदाहरण देना चाहूँगा, छोटा सा उत्तर देना चाहूँगा कि किसी भी सिगरेट के पैकेट में यदि आप देखें तो उसमें लिखा होता है धूम्रपान स्वास्थ्य के लिए हानिकारक होता है, तब तो आप उस सिगरेट कंपनी के ऊपर ऐसा आरोप नहीं लगाते हैं कि सिगरेट पीना, सिगरेट का सेवन करना स्वास्थ्य के लिए हानिकारक है, तो सिगरेट बनाने वाली कंपनी सिगरेट क्यों बना रही है? वह तो आप स्वेच्छानुसार उसका सेवन करते हैं। जिन्हें अपने स्वास्थ्य की चिंता नहीं होती है वे सिगरेट का सेवन अवश्य करते हैं, लेकिन जिन्हें अपने स्वास्थ्य की चिंता होती है वे कभी भी सिगरेट का सेवन नहीं करते हैं। इसी तरह से राहु एवं केतु का रत्न गोमेद और लहसुनिया भी है, जो सिगरेट की तरह ही है। अब विचार आपको करना है कि राहु रत्न गोमेद एवं केतु रत्न लहसुनिया आपको धारण करना है या नहीं। यदि धारण करते हैं तो उसके दुष्परिणाम को भी आपको झेलना होगा, यदि धारण नहीं करते हैं तो उसके दुष्परिणाम से आप बचे रहेंगे।
इस तरह से इस वीडियो के माध्यम से आपको यह ज्ञात हो गया होगा कि राहु एवं केतु का रत्न क्यों धारण नहीं करना चाहिए, राहु एवं केतु से क्या-क्या दुष्परिणाम आपको मिल सकते हैं, यदि आप उनकी शक्ति को बढ़ा देते हैं तो आपको किस-किस तरह का दुष्परिणाम झेलना पड़ सकता है। और मैं समझता हूं कि आप भली भांति समझ चुके होंगे कि राहु का रत्न गोमेद और केतु का रत्न लहसुनिया किसी भी स्थिति में आपको धारण नहीं करना चाहिए। अब मैं इस वीडियो को यहीं पर समाप्त करता हूं और मिलते हैं किसी अगले वीडियो पर किसी ज्ञानवर्धक वीडियो के साथ। और आपसे एक अनुरोध है कि यदि आप मेरे चैनल पर नए मेहमान के रूप में आए हो तो इस चैनल को, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ ही घंटे के बटन को भी ऑन कर लीजिए, जिससे कि जब जब मेरे द्वारा इस तरह का ज्ञानवर्धक वीडियो आपके सामने प्रस्तुत किया जाए तो सबसे पहले सूचना आपको ही प्राप्त हो। अब मुझे आज्ञा दीजिए, मिलते हैं अगले वीडियो पर। बम बम भोलेनाथ की।